नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नीज में मैं हूँ आपके साथ अभे विशाल केंद्र सरकार द्वारा गुर्वार को सोसल मेडिया प्लैटफॉर्म और ओवर दर टॉप यानि की OTT प्लेयर का दुरूपयोग रोकने के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है इसके तहट सरकार द्वारा चिन्नित की गई किसी भी सामगरी को 24 घंटे के भीतर हटाना होगा साथ ही देश में त्री अस्तरिय शिकायत निवारन तंत्र बनाना होगा ट्विटर और वाट्सेप जैसी प्लेटफॉर्मों को देश की संपरभुता और सुरक्षा के खिलाप राष्ट विवधी संदेशों के मुल्क सुरोतों की पैचान करनी होगी अपराज सिद्ध होने पर 5 वरस तकी सजा हो सकती है यह विवस्था भारत की अखंडता, एकता और सुरक्षा के साथ सामाजिक विवस्था दूसरे देशों से रिष्टों और दुसकर्म और यौन सौसन जैसे मामलों पर लागू होगी इसके अलावा इन कंपणियों को हर महीने शिकायतों और उनकर हुई कारवाई की रिपोर्ट देनी होगी सबसे खास बाती है कि इन दिसा निर्देसों के जरिये पहली बाद डिजिटल और ऑनलाइन मीडिया को कानून के दायरे में लाया गया है Intermediary Guidelines and Digital Media Ethics Code नाम से जारी इन दिसा निर्देसों के बारे में जानकारी देते हुए सूचना प्रोध्यविकी एवन संचार मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि भारतिया अपनी रचनात्मक्ता दिखाने सवाल पूछने, जानकारी देने, अपनी राय रखने और सरकार की आलोचना करने में सोसल मेडिया प्रैटफॉर्मों का उइस्तिमाल करते हैं उन्होंने अभी कहा कि सरकार लोगतंद्र क्या वस्तक तक्तो के रूप में प्रतेग भारतिया के आलोचना और असहमती के अधिकार को स्फिकार करती है और उसका सम्मान करती है भारत सबसे बड़ा खुला इंटरनेट समाज है और सरकार भारत में काम करने ब्यापार करने और मुनाफा कमाने के लिए सोसल मेडिया कमपनियों का स्वागत करती है हलांकि उन्हें भारत के संग्विधान और कानूनों के प्रती जवाब दे होना पड़ेगा वहीं के अंद्रिया मंत्री प्रकास जावरेकर ने कहा कि OTT प्लैटफॉर्म पर पर परोसी जा रही सामगरी को लेकर लगातार सिकायते मिल रही थी संसत के दोनों सदनों में लगातार इससे संबंदित मामले उठ रहे हैं इसलिए सरकार को आगे आकर इनके लिए नियम बनाने पड़े हैं आपको बता दी कि सरकार द्वारे दिसा निर्देश तब जारी किये गए हैं जब हाली में किसान आंदोलन के दोरान ट्विटर पर ऐसे मैसेजों की बाड़ आ गई थी तब सरकार ने ट्विटर से राष्ट फिरोधी मैसेज भेजने वाले 15 से अकाउंट बंद करने को कहा था केंद्रिया मंत्री रविशंकर प्रसाद ने अभी कहा कि डिजिटल मीडिया पोटलों को अफ़वाहे फैलाने का कोई अधिकार नहीं है मेडिया की अजादी अंतिम नहीं है इन पर तर्क संगत पाबंदी भी है मेडिया डिजिटल मेडिया और OTT पर सामगरी सूचना एवं प्रसारन मंत्राले द्वारा प्रसासित की जाएगी वहीं OTT प्लैटफॉर्म को ऐसी ब्यवस्था त्यार करनी होगी जिससे यह पता लगाए जासे की यूजर की उम्र वैस्क की सामगरी का कंटेंट देखने लायक है या नहीं दिसा निर्देशों में इसके लिए सरकार ने OTT प्लैटफॉर्म से वेरिफिकेशन मेकेनिजम त्यार करने को कहा है मतलब अगर किसी की आयू कम है और वह उपर किस रेनी का कंटेंट देखने चाहता है तो यह ब्वस्था बनने के बाद संभव नहीं होगा आपको बता दें कि अभी OTT प्लैटफॉर्म पर इस तरह की कोई बवस्था नहीं है OTT के लिए पैरेंटर लॉक यानि ऐसी बवस्था करनी होगी जिससे अभिभावक अपने बच्चों के लिए ऐसे कंटेंट को ब्लॉक कर सकें जो उनके लिए ठीक नहीं है समचार पोटल्स के लिए सुप्रीम कोट के सिवा निवरित नैधिज जैसे व्यक्ति की अध्यक्स्ता में एक सरकारी समेती भी बनेगी या प्रकासक को चेतावनी सामगरी हटाने जैसे निर्देश दे सकेगी सरकार अंतर विभागिया समिती बना कर निगरानी करेगी सोसल मेडिया कंपनी को किसी आपत्ती जनक, सारारती पोस्ट या संदेश को सबसे पहले किसने लिखा इसकी जानकारी मांगने पर देनी होगी यह दोस्था केवल भारत की अखंडता, एकता और सुरक्षा, दुसकर्म जैसे मामलों में लागू होगी शिकायत निप्टारे के लिए तंत्र बनाना होगा, एक भारती अधिकारी की नियुक्ती करनी होगी इसका नाम भी बताना होगा अधिकारी को 24 घंटे के भीतर शिकायत दर्ज करनी होगी और इसका निप्टारा 15 दिनों के अंदर करना होगा तो अभी के लिए बस इतना ही, बिहार की हर छोटी बरी खबरों सरूबर होने के लिए देखते रे बिहारी नूज, धन्नवाद